हाय गाइस, आज हम आपको I R test कराने सिखाऊंगा कि motor ka I R test कैसे करते हैं। I R test करने का पर्पस यही है कि ये motor सही है या कि नहीं, ये चेक करने के लिए। तो इसके लिए हमने आपके पास एक किट दिखाऊंगा। और ये जो motor है पचपन किलोवाट का motor है, ये देख लीजिए बड़ा motor है। उसके बाद ये देखिए मेरे पास मैं एक फलक का मैगर है जो मैक्सिमम वन थाउजेंड है वोल्ट हम इंजेक्ट कर सकते हैं। एंड ये मोम है ऑफ ये, इसमें से दो लीड, वन लीड उसमें रहेगा इंसुलेशन में, वन लीड तो आपको जो रहेगा वो कॉमन में रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक लीड को हम वाइंडिंग के एक टर्मिनल पे एक ला डालेंगे और एक सपोज यहाँ पे ग्राउंड है तो जैसे ये ग्राउंड दिख रहा है, यहाँ पे कर सकते हैं आप, यहाँ पे भी कर सकते हो, या बॉडी के कहीं भी आप कनेक्ट कर सकते हो। तो सपोज हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, ये देखिए मैं यहाँ पे कनेक्ट कर दिया हूँ और मैं अभी five hundred more than five hundred volt मैं इंजेक्ट करूँगा। सो आप देखिएगा मैं अभी ये प्रेस करूँगा, प्रेस करने के बाद आपको दिखाई देगा कि कितना इसका मतलब I R कितना आता है। सो ना आफ्टर प्रेस आप देख सकते हैं कि हमने पाँच सौ छब्बीस वोल्ट अप्लाई किया तो पाँच सौ पचास मेगा ओम आया। इस तरह हम दूसरे इस इसके इस तरह हम अभी ये इसमें चेंज करके मैं इसमें भी डाल रहा हूँ, तो यहाँ भी चेक करेंगे। और फिर से मैं यहाँ पर देखिए एक जो मेरा बॉडी में कनेक्ट है या फिर ग्राउंड में करो कोई दिक्कत नहीं। अभी फिर से मैं इंजेक्ट कर रहा हूँ, देखिए आफ्टर इंजेक्ट करने के बाद कितना again same five hundred fifty mega ohm, more than five hundred fifty mega ohm इसका वैल्यू आ रहा है। फिर से हम क्या करेंगे, चेंज कर रहे हैं, इसको उठा करके फिर हम डाल रहे हैं अलग फेज में, यानी कि R Y now red yellow and blue. Red में हो गया, ब्लू में हो, रेड में हो गया, येलो में हो गया, अब हम ब्लू में जा रहा हूँ। तो आप देखिए फिर से मैं टेस्ट पोजीशन में डाल करके फिर प्रेस कर रहा हूँ। प्रेस करने के बाद देखिए कितना आ रहा है, फाइव हंड्रेड फिफ्टी। तो ये मेरा क्या हो गया I R value. सो इस तरह करके हम I R value निकाल सकते हैं। ये डेल्टा कनेक्शन है, आप देख लीजिए इस तरह का कनेक्शन जो है ना हम उसको बोलते हैं आफ्टर डेल्टा कनेक्शन। तो अभी काम करने के बाद इसको हम शॉर्ट करेंगे ना, ये डिस्चार्ज हो गया और पूरा डिस्चार्ज कर दिया। अब देखिए इसमें जो दो कनेक्शन है, ये ये जो इस तरह का है इसको डेल्टा बोलते हैं। डेल्टा अगर इस टाइप का रहेगा, एक तरफ शॉर्ट रहेगा ये तो उसको हम स्टार बोलते हैं। अगर आप फेस टू फेस चेक करना चाहते हैं तो आपको जीरो आएगा। आप देख सकते हैं, आ, मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे होता है, ठीक है। अभी देखिए एक यहाँ पे है, अभी मैं यहाँ पे ये देखिए अभी ये जीरो आ रहा है, क्यों? क्योंकि ये डेल्टा कनेक्शन है। सो I hope आप समझ चुके होंगे कि I R कैसे लिया जाता है और आने वाले दिन में आप ज़रूर उसको सीखेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे। So thanks to watching and share, comment and subscribe my channel. Thank you.
जब भी आप मैगरिंग करो, जितना वोल्ट अपने अप्लाई कर रहा है उससे ज़्यादा मैगर का वैल्यू होना चाहिए। लाइक अपने मैंने पाँच सौ छब्बीस वोल्ट अप्लाई किया है तो मोर देन पाँच सौ मैगर होना चाहिए, तभी आपका करेक्ट होगा। सो, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड लाइक बटन प्रेस करिए, सब्सक्राइब करिए। मैं इस तरह आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा।